Hi hello everyone, कैसे हैं Pratap, Abhishek, Reshma, Dharmendra and each one of you, all good. चलिए गाइस, तो स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक के लिए, जिसमें आज हम परमार डायनेस्टी का जो सेकंड नंबर का पार्ट है इसको हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। ओके, और कल आपका कलचुरी वंश होगा जिसमें हम कलचुरियों को पूरा का पूरा खत्म कर देंगे, और दो क्लासेस आपकी होंगी जो तोमर वंश से रिलेटेड होंगी। मतलब सैटरडे तक आप मान के चलिएगा आपका ये जो पूरा डायनेस्टी वाला जो history एंशिएंट का पोर्शन है वो पूरा कवर हो जाएगा, जिसमें मेजरली जितनी भी जो डायनेस्टीज हमारी एमपी में जिन्होंने रूल किया हुआ है वो सारी की सारी आपकी कवर हो जाएंगे। आहिर हो गया, बोधी हो गया, गुर्जर प्रतिहार, राजकूट, है ना, कलचुरी, चौहान और आपके तोमर हो गए, है ना। तो ये सारे इंपॉर्टेंट जो एंशिएंट पार्ट से रिलेटेड थे वो हमने कवर कर लिए। इसके बाद अब हम जंप करेंगे मेडाइवल history के ऊपर। तो सल्तनत काल पे किस तरीके हमारे एमपी की कंडीशंस रही हैं उनको हम यहाँ पर देखेंगे, और इसी सीक्वेंस में पूरी की पूरी क्लासेस में आपको आगे कवर कराने वाला हूँ। तो दोस्तों हम परमार डायनेस्टी के बारे में यहाँ पे पढ़ रहे थे, तो दो तीन चीजें परमार डायनेस्टी के बारे में हमने कल समझ लिया था। आज इस लेक्चर को उसके आगे दोस्तों यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे, बट उसके पहले ये है बता देता हूँ, यूनिट 3 की क्लासेस भी चल रही हैं। आज आपको यूनिट 3 की कंप्लीट पीडीएफ एनी how रात तक अवेलेबल हो जाएगी। बस कुछ टॉपिक्स और बचे हैं अपडेट होने के लिए लास्ट वाले, बाकी पूरी अपडेटेड हो चुकी है पीडीएफ आपकी। ये आपको 23 तक का डेटा के साथ आप इस पीडीएफ के प्रिंट आउट ले लेना। पार्ट 1 आपको ऑलरेडी दिया जा चुका है, पार्ट 2 आज अपडेट हो जाएगा, तो पूरा आज आपको प्रिंट आउट मिल जाएगा यूनिट 3 का। मतलब 7-8 बजे तक आप मान के चलिए एनी how पहुंच जाएगा हिंदी मीडियम। फिर इंग्लिश मीडियम के लिए हम वर्क करेंगे। यूनिट 9 दी जा चुकी है हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए सेपरेटली यहाँ पर, और एंशिएंट history हमारी चल रही है। तो एंशिएंट history में दोस्त हम यहाँ पर परमार डायनेस्टी का पढ़ रहे थे। तो कल तक दोस्त हमने कहाँ तक कवर किया था आपका वाकपति, और वाकपति जिनको हम मुंज बोलते हैं। कल गलती से दोस्त यहाँ पर एक स्लिप ऑफ टंग हो गया था मुझसे, ठीक है। मैंने आप लोगों के लिए कल ये बता दिया था कि जो वाकपति थे, जो मुंज जिनको कहा जाता था, उन्हीं का एक नाम यहाँ पर सिंधुराज था। सिंधुराज दोस्त उनका छोटा भाई था, ठीक है। यहाँ पर बस ये एक मुझसे स्लिप ऑफ टंग कल यहाँ पर हो गया था कि मैंने आपसे ये बोल दिया था वाकपति को ही सिंधुराज कहा जाता है। सिंधुराज नहीं दोस्त, सिंधुराज अलग थे यहाँ पर, और मुंज थे, ठीक है, वो अलग थे यहाँ पे। तो ये बस एक थोड़ा सा एक एरर कल हुआ था, हो जाता है कभी कभी। इतिहास को जब हम पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं ना, तो इतने सारे कैरेक्टर्स होते हैं, इतने सारे कैरेक्टर्स होते हैं, कभी ना कभी एक ना एक में कंफ्यूजन आ ही जाता है। It's quite normal. बाकी 99% तो हम सही चलते हैं। तो दोस्तों हुआ क्या था कि जो सियक द्वितीय था, सियक द्वितीय का बच्चे नहीं हो रहे थे, ठीक है। काफी लंबे समय तक यहाँ पर सियक द्वितीय के कोई भी बेटा वगैरह नहीं हुए थे। तो फिर क्या किया था उन्होंने यहाँ पर एक बच्चे को, या तो बोलते हैं ऐसा स्टोरी बोलती है कि इन्होंने एक बच्चे को एडॉप्ट किया था, ऐसा history बताती है। या फिर इनके लिए एक जो बच्चा था वो इनके लिए डला हुआ मिला था कहीं पर। तो इसी कारण से दोस्त जब वो उनको मिला था ना डला हुआ कहीं पे, तो वो ना रो रहा था ना हंस रहा था, बिल्कुल एक क्वाइट था ना, जैसे बिल्कुल शांत स्वभाव टाइप का था। तो वो मुंज था, ठीक है। मुंज उसी सेंस में बोला गया था कि उनके रिएक्शंस नहीं थे उस बच्चे के यहाँ पर ज्यादा, तो इसी कारण से दोस्त यहाँ पर इनका नाम मुंज पड़ गया था। फिर आगे जाके दोस्त जब इन्होंने गद्दी संभाली, क्यों? क्योंकि सियक द्वितीय के उत्तराधिकारी थे, तो फिर जाके दोस्त इनको वाकपति द्वितीय यहाँ पर नाम यहाँ पे मिला। तो ये प्लीज याद रखना। फिर आगे जाके दोस्त इनका क्या हो जाता है, सियक का खुद का बच्चा हो जाता है, तो फिर दोस्त यहाँ पर जो सिंधुराज कहलाएगा। तो प्लीज इसको याद रखना है कि इनिशियली शादी के करीब 8-10 साल तक कोई इनका उत्तराधिकारी नहीं आया था, इस कारण से दोस्तों उन्होंने किसी बच्चे को अडॉप्ट किया या फिर हो सकता है इनको कहीं पर मिला हो। फिर आगे जाके दोस्तों इनका जो रियल सन था वो था दोस्तों यहाँ पर सिंधुराज। हालांकि दोनों भाइयों में बहुत ही प्रेम था, दोनों भाइयों में आप देखोगे यहाँ पर काफी प्रेम यहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए स्टोरी दोस्त यहाँ पर अब शुरू होती है। तो ये दोस्त हमने आपको बता दिया, तो हमें आज शुरू करना है मुंज से, ठीक है। फिर मुंज के बाद दोस्त यहाँ पर हम सिंधुराज के पास पढ़ेंगे, फिर सिंधुराज के बाद भोज आ जाते हैं, फिर भोज के बाद मतलब भोज जैसा तो कोई राजा ही नहीं हुआ इस पूरी की पूरी परमार डायनेस्टी में। और फिर दोस्त यहाँ पर भोज के बाद फिर कोई ऐसा रूलर नहीं होता है, और फिर अलाउद्दीन के समय ये पूरी की पूरी जो किंगडम थी ना वो खिलजी वंश में शुमार हो जाती है। तो दोस्तों कहानी शुरू होती है आपकी मुंज से। तो स्टार्ट करते हैं दोस्त, मुंज क्यों यहाँ पर इतने महान राजा कहे जाते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्त, किसी राजा को महान तब कहा जाता है जब उसके बारे में हमें जानकारी हो। देखो चलो एक आपको history में बताता हूँ। जैसे आज आप लोगों ने रानी दुर्गावती के बारे में पढ़ा है, ठीक है, आपने रानी लक्ष्मीबाई के बारे में पढ़ा है, अवंतीबाई के बारे में पढ़ा है। क्यों पढ़ा हुआ है? क्योंकि हमारे पास उनके ऐतिहासिक साक्ष्य जो हैं वो मौजूद हैं, ठीक है, चाहे इंस्क्रिप्शंस हो या लिटरेरी सोर्सेज हो या उनके द्वारा की गई वस्तुएं जो इस्तेमाल की गई हो। तो इसीलिए दोस्त हम उनको आज यहाँ पर पढ़ पा रहे हैं। और देखा जाए उनके लिए तो उनके द्वारा जो किए गए कार्य थे वो महत्वपूर्ण थे। अब 1947 में ऐसी और भी बहुत सारी महिलाएं रही हैं जिन्होंने भी स्वतंत्रता में योगदान दिया, पर हम उनको नहीं जानते। क्यों नहीं जानते? क्योंकि इतिहास के कहीं ना कहीं ऐसे कुछ पन्नों में वो दब गई हैं, उनके द्वारा जो किए गए कार्य हैं वो दब चुके हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या होता है कि अगर हम किसी राजा को जानते हैं, ठीक है, तो उनके द्वारा किए गए कार्यों के कारण जानते हैं जो उन्होंने बड़े स्तर पर किए। जैसे कि अगर बात करूं मुंज के, तो मुंज का एक कोथेम दान पत्र था। वो कोथेम दान पत्र क्या बताता है कि मुंज ने हुणों को हराया था। अब ये हुण कौन होते हैं? ये वही हुण हैं जो गुप्तास के समय से दोस्त हमारे यहाँ पर कंटिन्यूअसली अटैक करते हुए आ रहे हैं। याद है ना, कुमार गुप्त ने हराया था, स्कंद गुप्त ने हराया था, ठीक है, मीरकुल हो गया, तोरमाण हो गया, ये उन्हीं के उत्तराधिकारी हैं जो जम्मू कश्मीर और हरियाणा वाले रीजन पर रूल किया करते थे, ठीक है। ये वही हुण है जो अरबों से हार गए थे आगे जाके। तो ये कंटिन्यूअसली इंडिया की तरफ इन्वेड करते रहे, परमारों से भी लड़े हैं, तोमर से भी लड़े हैं, चौहानों के साथ भी इनके यहाँ पर मुठभेड़ हुई है, तो आते जाते बने रहते थे, ये बरसाती सावन थे, ठीक है, ऐसा। तो हुणों को भी इसने हराया। ये कौन बोलता है?
कोथेम का दान पत्र बोलता है। फिर हस्तिकुंड अभिलेख के अनुसार बताते हैं कि मेवाड़ के गुहिल वंश शासक शक्ति कुमार को हराया और इसने अपने अधिकार में ले लिया। मतलब मेवाड़, अब ये आप सोचोगे कि सर ये मेवाड़ का आपने ये वाला वंश नहीं पढ़ाया है ना, हस्तिकुंड वंश। अरे यार एक बात बताओ, वो मेवाड़ में था, मेवाड़ मतलब कहाँ? राजस्थान। क्या राजस्थान वाले हमारे यहाँ के अधीर वंश, बोधी वंश, चालुक्य, कलचुरी ये पढ़ते हैं क्या? नहीं पढ़ते। क्यों नहीं पढ़ते? क्योंकि वो उनके नेटिव डायनेस्टीज हैं, उनके राज्य की हैं। तो हमारे राज्य में भी तो ऐसे कई छोटी छोटी सी डायनेस्टीज रही हैं, अहीर हो गया, बोधी हो गया, ठीक है, मदवंश हो गया, तो वो लोग नहीं पढ़ते, तो इसको हम भी नहीं पढ़ते। तो इतना मत सोच के चलना कि सर इसको भी हमें पढ़ना है क्या, नहीं पढ़ना है। बस इतना पता चलना है कि दोस्त यहाँ पर हस्तिकुंड का जो अभिलेख था ये पता चलता है कि गोहिल वंश के राजा को इसने दोस्त हराया। अब राजस्थान गुजरात वाले हिस्से पर हराया है, तो जब राजा को हराएगा तो उसके हिस्से के ऊपर भी तो कैप्चर करेगा ना। तो जो पूरा का पूरा दोस्त जो हिस्सा था दोस्त यहाँ पर राजस्थान का और गुजरात का, जो आबू पर्वत वाला हिस्सा कह सकते हैं, वो यहाँ पर मुंज ने अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया। तो देखिए धार वाला हिस्सा, मालवा वाला हिस्सा, राजस्थान, गुजरात, इस पूरे के पूरे एम्पायर के ऊपर वाकपति द्वितीय मुंज का आधिपत्य हो गया। और इसके पड़ोस में जो रहने वाले थे कौन यहाँ पर? कलचुरी। तो देखो लिखा क्या है यहाँ पर, उदयपुत्र अभिलेख के अनुसार भी पता चलता है कि कलचुरी वंश के युवराज को हराकर इसने त्रिपुरी पर भी अधिकार कर लिया। तो सोचिए ग्वालियर वाला रीजन हो गया, धार का हो गया, मालवा हिस्सा हो गया, त्रिपुरी मतलब जबलपुर कटनी वाला हिस्सा जो महाकौशल का, वहां पर भी अधिकार कर लिया, नर्मदा नदी वाला हिस्सा, और गुजरात और राजस्थान तक हो आया। तो अब आप इसकी महानता के बारे में आप सोचेंगे कितनी ज्यादा दोस्त यहाँ पर ये महान हो चुका होगा कि इतने पूरे एम्पायर के ऊपर इसने यहाँ पर इतने बड़े हिस्से के ऊपर इसने कर लिया कैप्चर। अब आप लोग जानते हैं कि जब कोई एक राजा इतना बड़ा महान यहाँ पर हो जाता है तो उतने ही बड़े उसके दुश्मन होते हैं कि नहीं होते? जैसे कि काइंड ऑफ अगर आज हम मोदी जी को लेते हैं तो मोदी जी एक इतने बड़े लीडर के तौर पर निकलकर सामने आए हैं, तो उतनी बड़ी उनकी सिक्योरिटी होती है कि नहीं होती है? क्यों? उनके दुश्मन इतने ज्यादा हो जाते हैं कि उनकी जान का खतरा उनके ऊपर बन जाता है। तो जब यहाँ पर मुंज इतना बड़ा राजा बन जाएगा, इतने बड़े भूपति का स्वामी बन जाएगा, इतने बड़े क्षेत्र के ऊपर अधिकार कर लेगा और आस पड़ोस के राजाओं को हराएगा, आस पड़ोस मतलब कि गुजरात को भी हरा दिया, ठीक है, राजस्थान को भी हरा दिया, कलचुरियों को भी हरा दिया, तो एक टाइम तक तो सब कुछ चलेगा, पर आगे जाके आपके जो रूलर्स, मतलब हो सकता है कोई दूसरा रूलर इतना स्ट्रांग आ जाए या आपस में गुट बना के वो लड़ना शुरू कर दें, तो होता है ऐसा नॉर्मली। तो इनके साथ भी यही हुआ था, अभी बताते हैं आके। तो देखो कोथेम के अनुसार मुंज ने चौहान बलिराज पर आक्रमण करके आबू पर्वत के क्षेत्र को भी हरा दिया। और ये सोचो अभी अब देखो कहां तक, गुजरात और राजस्थान में चौहान वंश को भी हरा दिया। अब सोचिए चौहान वाला हिस्सा, गुजरात हिस्सा, ये पूरा का पूरा इसके पास आ गया है, ठीक है। अब invasion से कहां पे कर रहा है, गौर करो, ऊपर जा रहा है मुंज जो अटैक करने, राजस्थान जा रहा है, गुजरात जा रहा है, पड़ोस में कलचुरियों की तरफ जा रहा है, दक्षिण में तो गया नहीं है अटैक करने के लिए, ऊपर ही ऊपर अटैक करता रहा। दक्षिण से एक जो नई पावर थी जिसको हम यहाँ पे बोल सकते हैं चालुक्य, चालुक्य वंश के राजा तैलप द्वितीय ने इसके ऊपर आक्रमण कर दिया।
किसने? चालुक्य ने। तो इसने कहा ठीक है आने दो अटैक। इसने मुंज ने चालुक्य को 1 2 3 4 नहीं 6 बार हराया। तैलप भी भाई, अब आप यहां पर ये सोचिए तैलप भी कितना ज्यादा कहते ना निराश नहीं हुआ। एक बार हारा, दूसरी बार करेंगे, दूसरी बार हारा, तीसरी बार अटैक करेंगे, चौथी बार करेंगे, पांचवी बार करेंगे, छठवीं बार करेंगे। और छठवीं बार भी दोस्त तैलप द्वितीय यहां पर हार गया। मुंज बड़ा खुश कि यार अब मुंज, जब सातवां अटैक हुआ तैलप का, मुंज कहता है अब इसकी जड़ ही खत्म कर देंगे हम अटैक की। जैसा अभी आपने देखा ना फिलिस्तीन का और जो हमास का जो मैटर चल रहा है इजराइल का, इजराइल ने क्या बोला, अब हमास का नामो निशान हम खत्म कर देंगे। कई सदियों की लड़ाई ये जो चलती आ रही है ना, आज खत्म, कुछ भी हो जाए। और ऐसे में अगर नेतन्याहू, ठीक है, जो प्राइम मिनिस्टर वहां पे, नेतन्याहू खुद बंदूक लेके तोप लेके फिलिस्तीन और हमास को मारने चले जाए, सोचिए कि आज हमास को हम खत्म यहाँ पे करने वाले हैं, तो ये कहीं तक जायज बात है क्या? आर्मी है, सेना है, आपको कमांड करना है, आपको पूरे सिक्योरिटी के साथ आपको अटैक करने जाना चाहिए ना। नहीं, आपने सीधी बंदूक और लॉन्चर उठाया और आप लड़ने चले जाओ। पीछे से आपका आर्मी ऑफिसर कह रहा है अरे नेतन्याहू जी रुको रुको, अपन चल रहे हैं, हमास के ऊपर बम है, आर्सेनरी है, अमेरिका का एक वो विमान भी आ रहा है युद्ध करने। नेतन्याहू कह रहे नहीं मैं तो बंदूक ही मारूंगा, दुनाली से ही मारूंगा हमास को। ऐसा करेंगे क्या? अब बात सुनोगे नहीं तो क्या होगा? तो ऐसे यहां पर भी हुआ। मुंज के लिए दोस्त यहां पर उसके कमांडर ने समझाया, जब तैलप ने सातवीं बार आक्रमण किया मुंज के ऊपर, ठीक है, तैलप द्वितीय ने मुंज से बोला उसके कमांडर ने कि भैया बात मानो, उनका जो आमाता था इसका नाम था रुद्रादित्य, मत करो। अरे कह रहे नहीं आज तो तैलप द्वितीय को छोड़ेंगे ही नहीं, आज तो पूरा का पूरा जो चालुक्य है वो हमारे आधिपत्य में होगा, कल्याणी का, कुछ भी हो जाए। पहुंच गए मुंज कहां? गोदावरी नदी तक अटैक करने। और तैलप द्वितीय सोच ही रहा था कि आओ देखते हैं। तो जैसे ही अटैक करने पहुंचे तैलप द्वितीय ने इनको कैप्चर कर लिया। मुंज कह रहे बचाओ बचाओ, मुंज कह कहां बच पाओगे यार, बात ही नहीं मानी आपने आम आदमी की अपने। अब फिर क्या हुआ, कैप्चर कर लिया, बेचारे पकड़े गए। अब जब पकड़े गए तो बंदी बना लिया। तो मुंज के लिए जब बंदी बनाया तो तैलप द्वितीय क्या कहता है, कहता है आपने 6 बार हराया है तो अब ऐसे थोड़ी छोड़ेंगे, आओ 6 बार अपन वीडियो गेम और खेलते हैं। दोस्त यहाँ पे क्या हुआ, मुंज को बाद में जाके तैलप द्वितीय ने बड़ी प्रताड़ना दी, और प्रताड़ना देने के बाद दोस्त यहाँ पर क्या होता है, मुंज को दोस्त यहाँ पर मृत्युदंड दे दिया गया। तो इस तरीके से दोस्त यहाँ पर क्या होती है, मुंज जिनको वाकपति द्वितीय भी कहा जाता है दोस्त, उनका जो पूरा शासन था उसका एंड हो जाता है। अब आप एक बात सोचिए कि मुंज के जो छोटे भाई सिंधु राज हैं, क्या वो इन सारी चीजों को देखेंगे क्या कि उनके बड़े भाई के लिए किसी चालुक्य ने पकड़ा और पकड़ के मार डाला?
तो ये बात तो गलत हो जाएगी ना। तो अब बैठेंगे गद्दी पे सिंधुराज, इनके छोटे भाई, और सिंधुराज बदला लेने पहुंचेंगे कहां पर, चालुक्यों से। तो देखिए अब स्टोरी कहां पर पहुंचती है। तो दोस्तों तैलप द्वितीय ने फिर बाद में मृत्युदंड दे दिया, ठीक है। अब मुंज के द्वारा कुछ अच्छे जो कार्य यहाँ पर किए गए थे, ठीक है, तो उन कार्यों की बात कर लेते हैं। तो लिखा है कि मुंज अत्यंत पराक्रमी कौशल प्रशासक और विद्या प्रेमी थे। इनकी राज्यसभा में आप देख सकते हैं नव साहसांक के चरित्र लेखक पदमगुप्त हो गए, पदमगुप्त के बाद धनंजय हो गए और इसके बाद धनिक हो गए। तो ये कुछ ऐसे उस समय के जो कहते हैं ना इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटीज जो थी, ठीक है, वो इनके टाइम पीरियड पे थी और इन्होंने कुछ ऐसे लिटरेरी सोर्सेज भी यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो ये कुछ किताबें हैं, ठीक है, जो इन राइटर्स के द्वारा यहाँ पर उस समय पर मुंज वाक्यपति द्वितीय के टाइम पीरियड पर लिखी गई थी। फिर इसके बाद जो गद्दी पर आएंगे वो आएंगे इनके छोटे भाई। चलो तो स्टोरी सुनो, देखिए क्या होता है। लिखा है दोस्तों यहाँ पर, सॉरी एक चीज और है, एक बार आप इसको रीड कर लीजिए, मुझे कैमरा सेट कर लूं मैं 2 मिनट, रीड कर लीजिए क्या लिखा है। स्थापत्य कला के प्रेमी में, ठीक है, थोड़ा सा जूम ज्यादा था इस कारण से वो आप लोगों को क्लियरली नहीं दिख रहा होगा, है ना। अब बेटर है, अब क्लियर दिख जाएगा आपको। चलिए, तो मैं कहाँ पहुंच गया था आपको, मैं मुंज के स्थापत्य कला के बारे में आपको बता रहा था, है ना। तो लिखा है कि वह स्थापत्य कला के भी काफी प्रेमी थे। उनका साम्राज्य विस्तार पूर्व में विदिशा से लेकर पश्चिम में साबरमती, मतलब गुजरात वाला हिस्सा, उत्तर में आप देखोगे झालावाड़ा राजस्थान के हिस्से से लेकर दक्षिण में ताप्ती नदी तक विस्तृत था। अब आप बोलोगे सर गोदावरी तक आक्रमण किया, पकड़े भी तो गए गोदावरी में, कहाँ जीत पाए थे? तैलप द्वितीय ने पकड़ नहीं लिया था यहाँ पर, तो ताप्ती नदी तक इनका पूरा साम्राज्य था। फिर मुंज के शासनकाल के समय मालवा का एक स्वर्णकाल कहा जाता है। तो भाई स्वर्णकाल तो कहेंगे ही ना, क्योंकि आपका टाइम पीरियड ही इतना अच्छा रहा है, ठीक है, आपने इन क्षेत्रों को जीता है, आस पड़ोस के राजा आपसे डर के रहे, दब के रहे, तो ये तो हुआ ना। आज बताओ, ठीक है, किसी में हिम्मत है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, म्यांमार में, बांग्लादेश में कि जो भारत के ऊपर श्रीलंका में आक्रमण कर दें, अटैक कर दें? अरे इनकी तो छोड़ो, आजकल की जो डेवलप्ड नेशन है, अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, इवन इंग्लैंड हो गया, रशिया हो गया, ये तक तो भारत के साथ टेक्नोलॉजी शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया आप अपनी टेक्नोलॉजीज हमें बताओ। इवन जापान तक ने मांगा है कि आपने ऐसा क्या डाला था चंद्रयान 3 में कि जो बड़े बड़े जिन्होंने 20-20 हजार करोड़ के रुपए के जो प्रोजेक्ट लॉन्च किए वो पहुंच नहीं पाए और आप 600-700 करोड़ रुपए में पहुंच गए। क्या है भाई, ऐसी कैसी टेक्नोलॉजी, हमें भी बताओ। तो आने वाले टाइम पे भी हम बहुत आगे निकलने वाले हैं दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो नेबरिंग कंट्रीज की जब हिम्मत तभी नहीं होती जब एक कंट्री डेवलप्ड होती है। तो यहाँ पर डेवलप्ड था मुंज का टाइम पीरियड, आस पड़ोस के जितने भी जो उस समय के राजा थे उन्होंने कहा भैया ठीक है अटैक अटैक करने की कोई बात नहीं। पर जैसे ही मुंज के दोस्त यहाँ पर मृत्यु होती है तो जो पड़ोस के जो राजा थे उन्होंने फिर दोस्त क्या किया, खुद को स्वतंत्र तो ऑलरेडी थे वो यहाँ पर, अब कहते हैं अब हम अटैक करना शुरू कर देंगे। पर अगर कोई अच्छा स्ट्रांग रूलर होगा तो पड़ोस वाले कितना भी आक्रमण करें कुछ नहीं होने वाला। तो देखो लिखा क्या है कि मुंज ने धार में धार सागर झील, मांडू में मांडू सागर झील का निर्माण करवाया। मुंज ने महेश्वर, उज्जैन, ओमकारेश्वर में धर्मपुरी के सुंदर मंदिरों का निर्माण करवाया और उसके पश्चात उसका भाई सिंधुराज गद्दी पर बैठा। तो मैंने आप लोगों को बता दिया था कि ये उसका कौन था, छोटा भाई था और सियक द्वितीय का बेटा था, ओरिजिनल बेटा, ठीक है, एडॉप्टेड सन यहाँ पे नहीं था जैसे मुंजिया वाकपति थे। अब गद्दी पर बैठे हैं सिंधुराज। तो आप सबसे पहले एक चीज बताओ कि सिंधुराज जब यहाँ पर गद्दी पर बैठे तो ये अपने बड़े भाई की मृत्यु का बदला नहीं लेंगे क्या तैलप द्वितीय से? ठीक है, क्या बदला नहीं लिया जाएगा जब गद्दी पर बैठे हैं कि किसी के भाई को अगर कोई मार दे, है ना, और वो भी कब हत्या कर दे, किडनैप कर ले, तो भाई बदला तो लेगा। तो जैसे ही सिंधुराज यहाँ पर गद्दी पर बैठता है, टाइम पीरियड भी देखते चलना है यहाँ पर, ठीक है, ये गजनवी के अटैक का भी समय हो रहा है यहाँ पे, ओके। जैसे दोस्त यहाँ पर सिंधुराज गद्दी पर बैठा, इसने सबसे पहले किसके ऊपर, चालुक्यों के ऊपर अटैक किया, जहां पर इसके भाई को मारा गया था और चालुक्यों को दोबारा इसने हरा दिया। तो देखो लिखा क्या है कि मुंज के उत्तराधिकारी उसके छोटे भाई सिंधुराज तैलप द्वितीय के उत्तराधिकारी सत्याश्रय पर आक्रमण करके अपनी भाई की अवमानना का बदला लिया और अपने राज्य का विजित प्रदेश चालुक्यों से वापस ले लिया। अब तैलप द्वितीय तो खत्म हो चुका था, तैलप द्वितीय भी मर चुका था, तो तैलप द्वितीय के बाद कौन गद्दी पर बैठा था, सत्याश्रय बैठा था, ठीक है। और यहाँ पर कौन, सिंधुराज बैठा। सिंधुराज ने कहा ठीक है चलो, बाप नहीं तो बेटा ही सही, ठीक है, हराना तो है ही हमें किसी ना किसी को। तो इसने बदला लिया और सीधा अटैक किया चालुक्यों के ऊपर। और चालुक्यों ने जिन क्षेत्रों से मतलब ताप्ती नदी का जो खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर वाला हिस्सा है ना, ये इनके अधीन आता था पहले, परमारों के अधीन पे, तो इन्होंने इनके ऊपर चालुक्यों ने कब्जा कर लिया। तो इनने क्या किया कि पूरे के पूरे जो क्षेत्र थे वो चालुक्यों से वापस छीन लिए। किसको हरा के दोस्त इसने यहाँ पर, सत्याश्रय। सत्याश्रय कौन, तैलप द्वितीय का उत्तराधिकारी, चालुक्य वंश से संबंधित। सिंधु राज ने उसको हराया और अपनी भाई की मौत का दोष यहाँ पर बदला ले लिया और वापस जो पूरा का पूरा क्षेत्र था उसका, उस क्षेत्र के ऊपर दोबारा कब्जा कर लिया। अब देखो सिंधुराज के बाद आगे कहानी क्या होती है। अब लिखा है कि गुजरात के चालुक्य मुंडराज से पराजित हो गया और दक्षिण कौशल पर आक्रमण किया और huna ओं को हराया और वामगढ़ के विद्रोह को सफलतापूर्वक दमन किया। अब इसने क्या किया था कि नीचे के चालुक्यों को तो हरा दिया। चलो एक बार थोड़ा सा मैं आपको एक चीज चालुक्यों के बारे में बता दूं, नहीं तो आप चालुक्यों के बारे में बहुत कंफ्यूज हो गए। यूनिट 2 में पढ़ना है ये हमारे लिए, इसका पार्ट नहीं है दोस्तों। दक्षिण में क्या हुआ था, ठीक है, दक्षिण में जब राजपूतों का पतन होता है ना, राष्ट्रकूट जो यहाँ पर होते हैं, राष्ट्रकूट के बाद चालुक्य जो थे वो यहाँ से निकलना चालू हुए, ठीक है। चालुक्य जो थे, हमें तीन तरह के चालुक्यों के बारे में पढ़ना होता है, ठीक है। तीनों अलग अलग मिलेंगे आपको यहाँ पर। एक होते हैं आपके वेंगी के चालुक्य, वेंगी जगह है। एक होते हैं आपके कल्याणी के चालुक्य और एक होते हैं आपके वातापी के चालुक्य। तो वेंगी हो गया, कल्याणी हो गया, वातापी हो गया, ये तीन जगह के चालुक्य हैं। तो आपको जो यहाँ के कल्याणी के जो चालुक्य आपको अधिकतर मिल जाएंगे, इन लोगों ने गुजरात वाले हिस्से के ऊपर भी कब्जा करके रखा हुआ था। गुजरात वाला हिस्सा हो गया, थोड़ा सा मेवाड़ का, महाराष्ट्र का हिस्सा हो गया, ये पूरे इस रीजन के ऊपर कब्जा किए हुए थे। तो तीन तरह के चालुक्य मिलेंगे आपको, तो वेंगी में भी हैं, वातापी में भी हैं और आपको कल्याणी में भी हैं। तो अगर आपने किसी एक चालुक्य को हराया है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपने दूसरे चालुक्य को भी हरा दिया, ये नहीं होता ना। यहाँ पे राहुल गांधी के ऊपर भी एक मानहानि का केस लगा। क्यों लगा दोस्त यहाँ पर मानहानि का केस यहाँ पे जो भाजपा ने लगाया? क्योंकि उन्होंने मोदी सरनेम को क्या बोला था, कुछ बुरा भला बोल दिया था ना कि जितने भी जो मोदी होते हैं सब ऐसे वैसे होते हैं यहाँ पे। तो प्राइम मिनिस्टर के सेंस में ये बात चली गई, जबकि उन्होंने नीरव मोदी जो जिन्होंने शायद जो कुछ घोटाला वगैरह करके रखा हुआ है और बैंकक्रप्टी के कारण वो भारत के बाहर रह रहे हैं, तो उन्होंने मोदी सरनेम को ही पूरा का पूरा गंदा बोल दिया यहाँ पे। तो बात तो गलत होगी ना यहाँ पे। तो चालुक्य जो थे दक्षिण के, उन दक्षिण के चालुक्यों से हराया इसने सत्याश्रय को, पर गुजरात में भी तो चालुक्य बैठे हैं, तो उन चालुक्यों से ये हार गया, उनसे नहीं जीत पाया था दोस्तों यहाँ पर ये सिंधुराज, ठीक है। पर बाकी के जो नेबरिंग कंट्रीज, नेबरिंग स्टेट्स थे, लाइक कलचुरी हो गया, ठीक है, ऊपर के सोलंकी हो गए, उन सभी को भी इसने दोस्तों यहाँ पर सफलतापूर्वक हरा दिया था। और जो huna का आक्रमण हो रहा था, huna के आक्रमण के बाद जब ये हार गया तो विद्रोह होने लगे। जब एक राजा चुनाव हारता है तो विद्रोह होना शुरू हो जाते हैं ना धीरे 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 यहाँ पे। तो उन विद्रोहों का भी दोस्त इसने सफलतापूर्वक क्या किया, सिंधुराज ने दमन कर दिया। फिर देखो लिखा क्या है, सिंधुराज ने नागवंशी शासक, ठीक है, को युद्ध देकर उसकी पुत्री शशि प्रभा से विवाह कर लिया। अब हुआ क्या कि नागवंश आप सभी लोगों को पता है कहाँ है, वही ग्वालियर, शिवपुरी, भिंड, मुरैना वाला हिस्सा, वहां पे नागवंश था। अब नागवंश के ऊपर भी अटैक हो रहे थे, कौन? चौहान अटैक कर रहे थे, ऊपर से तोमर अटैक कर रहे थे, यहां से कलचुरी अटैक कर रहे थे, और कलचुरियों का अटैक इनके ऊपर भी हो रहा था। थोड़ा सा मैप से समझा देता हूं और अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब नागवंश आप लोगों को पता है कहां पर है, भिंड मुरैना का हिस्सा। मेरे मैप पर मत जाना, थोड़ा सा अलग टाइप का मैप बन जाता है मेरा, ठीक है, भावनाओं को समझना। अब नागवंश जो रूल कर रहा है वो यहां पर रूल कर रहा है नागवंश, यहाँ पे नाग हो गए, ठीक है। यहां पर कौन रूल कर रहे हैं आपके, परमार, जो अभी हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। यहां पे इस रीजन में कौन कौन रूल कर रहा है, कलचुरी, यहाँ पे कलचुरी हो गए। थोड़ा सा इधर तरफ आ जाएंगे हम तो यहाँ पे कौन रूल कर रहे हैं, गुजरात के चालुक्य, गुजरात के चालुक्य। इधर के ऊपर आ जाए हम तो यहाँ पे कौन आ गए, चौहान, इधर आ जाओ, इधर कौन रूल करेंगे, अभी निकलेंगे, ठीक है, अभी छोटे से रीजन में है तोमर। अब आपको history देखी आपने, आस पड़ोस में थोड़ा सा इनके ऊपर चले जाओ तो यहां से huna का आक्रमण चालू हो जाएगा। अब नागवंश भी तो फंसा हुआ है, नागवंश भी तो चौहानों से, ठीक है, उसके बाद तोमरों से, इधर यहाँ पे चालुक्यों से, उसी तरीके से परमार भी घिरा हुआ था। तो परमार ने क्या किया, इस नागवंश के साथ मैट्रिमोनियल अलायंसेस बना ली और शशि प्रभा से शादी कर ली। और नागवंश की किससे मदद की, जब नागवंश के ऊपर चौहानों का और बाकी लोगों का अटैक यहाँ पे हो रहा था, तो नागवंश के साथ क्या किया, परमार वंश ने यहाँ पर वैवाहिक संबंध स्थापित यहाँ पर कर लिए। और शशि प्रभा से शादी करने के बाद नागवंश का समर्थन खुद भी लिया और इसको भी समर्थन यहाँ पर देना इन्होंने यहाँ पे चालू कर दिया। फिर देखो आगे लिखा क्या है कि सिंधु राज के उत्तराधिकारी जो गद्दी पर बैठते हैं वो होते हैं भोज, और मध्ययुग का सुप्रसिद्ध शासक जिसको कहा जा सकता है वो भोज एक महान योद्धा था। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आज जो भोजताल की बात करते हैं, भोजताल तो ठीक ठाक है, हमारे मध्य प्रदेश की जो राजधानी भोपाल है वो भी दोस्त इनके ही नाम पे पड़ी है, ठीक है। तो केवल एक दो नहीं, ऐसे कई शहर थे जिनको राजा भोज ने बसाया था। केवल एक नहीं, ऐसे कई आपको शहर मिल जाएंगे जिनकी स्थापना राजा भोज के द्वारा की गई। स्थापत्य कला की बात करें, रचयिता की बात करें, कवि के सेंस में बात करें, विद्वानों में बात करें, लड़ाकू राजाओं में, हर एक चीज में जो एक व्यक्ति पारंगत हो सकता है ना, वो राजा भोज थे। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर चलो सचिन तेंदुलकर का, ठीक है, जो आईपीएस है, तो पढ़ाई यूपीएससी क्रैक करके आईपीएस बने, बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो आपने उनकी पर्सनालिटी को देख रखा है। इसके बाद उनका कार्यशैली भी काफी अच्छी इन्फ्लुएंसिव है। तो आप देखना ना, कोई एक पर्सन हर तरह से मल्टी टैलेंटेड हो सकता है, बस किसी चीज को शिद्दत के साथ यहाँ पे करे। ऐसे ही यहाँ पर राजा भोज थे। तो सिंधुराज के बाद जब यहाँ पर गद्दी पर बैठे तो बैठते हैं कौन यहाँ पे, राजा भोज। तो देखो लिखा क्या है कि इनका टाइम पीरियड सबसे अच्छा दोस्त कहा जाता है। राजा भोज के शौर्य कौशल की अगर बात की जाए तो ललित कलाओं में संरक्षक के रूप में इनको ख्याति प्राप्त है। जनश्रुतियों में उज्जैनी के प्रसिद्ध राजा विक्रमादित्य के पश्चात सबसे बड़े राजा यहाँ पर भोज ही हुए थे। अब सोचो विक्रमादित्य जो कि गुप्तों के समय पर था, उनके टाइम पीरियड के बाद जो सबसे अच्छा राजा दोस्त यहाँ पर कहा जाता है वो राजा भोज के लिए ही कहा जाता है। सबसे प्रसिद्ध राजा जो थे उस समय भोज थे। अब देखो आगे लिखा क्या है भोज के बारे में कि इनकी अनेक रचनाओं कहानियों में भारत में जन सामान्य में प्रचलित है। ऐसा कहा जाता है कि भोपाल शहर का नाम इन्हीं के नाम पर पड़ा और भोपाल के नजदीक ग्राम भोजपुर नामक पर रखा गया, ठीक है। अब ये राजा भोज की जो प्रतिमा है, भोपाल के पास में जो भोजपुर का मंदिर है, आप लोग यहाँ पर गए हैं, जो सबसे बड़ी शिवलिंग दोस्त यहाँ पर कही कही जाती है। तो भोजपुर की शिवलिंग बनी कैसे? राजा भोज ने। तो राजा भोज के द्वारा केवल एक मंदिर नहीं, ठीक है, उज्जैन, धार, इसके अलावा भोपाल वाले रीजन पर कई सारे ऐसे मंदिरों का निर्माण भी करवाया गया। और जो ऐसे पुराने मंदिर थे जो जर्जर अवस्था में यहाँ पर हो चुके थे, उनका जीर्णोद्धार भी दोस्त यहाँ पर भोज के द्वारा करवाया गया। तो देखो भोजपुर प्रसिद्ध प्रसिद्ध शिवलिंग का निर्माण इन्हीं के द्वारा करवाया गया। भोजपुर वर्तमान का जो बांध है उस बांध को भी इन्होंने यहाँ पर बनवाया। और इस राजा के गौरव का प्रमाण कहा जा सकता है कि इस झील में 100 जल स्रोतों से पानी आता है। हम अपने घर में एक बोर करवाते हैं तो बोर का तो हमें पता नहीं चलता कि उसमें एक आध झील मिल जाए और झील मिल जाए तो पानी आ जाए घर के बोर में, ठीक है। दिखवाते हैं नारियल वगैरह से, पंडित जी को बुलाते हैं, चेक कराते हैं पानी कहाँ है पानी कहाँ नहीं है, ये ढूंढते हैं। आप सोचो कि जहां पर इन्होंने बांध बनवाया था वहां पर 100 झीलों का पानी आता है। तो अब आप सोच सकते हैं कि इनकी इंटेलेक्चुअलिटी उस समय पर कितनी थी, कितने टैलेंटेड पर्सन ये हुआ करते थे कि इन्होंने उस टाइम पीरियड पर 1000 साल पहले भी बांध बनवाया। तो स्वर्णकाल नहीं कहेंगे क्या हम इनके काल को? क्योंकि जनता की जो समस्या थी पानी वाली समस्या, उसको निजात इन्होंने यहाँ पे दिलवाई। और जो तालाब बनवाया उस तालाब में पानी ही पानी। तो ऐसा होता है दोस्त यहाँ पर। तो ये भोज के द्वारा दोस्त यहाँ पर कार्य किए गए। अब बात करते हैं थोड़ी सी इनकी लड़ाइयों के बारे में। तो लिखा है कि यह एक विद्वान भी थे और 23 ग्रंथों की रचना इनके द्वारा की गई, जिनमें प्रमुख हो गया समरांगण हो गया, सूत्रधार हो गया, सरस्वती कंठाभरण। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। सरस्वती कंठाभरण का क्वेश्चन सब इंस्पेक्टर में और कुछ बहुत सारे एग्जाम से जिसमें आ चुका है। तो ये हो गए। इनके बाद सिद्धांत संग्रह हो गया, विद्या विनोद हो गए, योग सूत्र हो गए। तो ये कुछ ऐसी 23 ग्रंथों में से इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है, जो आज भी मौजूद है, जिनको यहाँ पर इतिहासकारों ने पढ़ रखा है। फिर इसके बाद राजा भोज के दरबार में धनपाल हुआ करते थे। इन्होंने धार्मिक संस्कृत के पाठन पर दिया और एक विद्यालय की स्थापना भी की। जो व्यक्ति खुद पढ़ा लिखा होता है ना, वो उस पढ़ाई लिखाई की कीमत समझता है। और अगर खुद पढ़ा लिखा नहीं होता है ना दोस्त यहाँ पर, तो अगर वो समाज को अच्छे तरीके से समझ रहा है ना, तो भी वो पढ़ाई की कीमत समझता है। जैसे आपने देखा ना, काफी सारे ऐसे माँ बाप होते हैं, ठीक है, जो खुद कुछ भी करें, पर बच्चे को एक अच्छी अच्छी स्कूल में पढ़ाते हैं, उनकी कोचिंग के लिए और हर एक चीज के लिए उनका ध्यान देते हैं। भले ही उनको पढ़ना नहीं आता है, पर उनको ये पता है कि 3 घंटे हमें बच्चे को पढ़ाना है, एटलीस्ट रिपोर्ट कार्ड वो खुद देखते हैं या किसी दूसरे से भी पूछ के देखेंगे कि हमारे बच्चे की परफॉर्मेंस क्या होती है। और कुछ माता पिता ऐसे होते हैं ना जिनको खुद का पता होता है ना बच्चों का पता होता है। तो जब भोज खुद यहाँ पर सरस्वती कंठावरण हो गया, विद्या संग्रह हो गया, ऐसी 23 ग्रंथों की रचना जब इन्होंने की है, तो क्या ये पढ़ाई का महत्व नहीं समझते होंगे? तो इसी महत्व को समझते हुए दोस्त इन्होंने यहाँ पर क्या किया था, काफी सारी जो स्कूल्स थी, वो धार हो गया, उज्जैन हो गया और मालवा वाला रीजन हो गया, वहां पर इन स्कूलों की स्थापना यहाँ पर भोज के द्वारा यहाँ पर की गई, ठीक है। फिर इसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पर कि जैसे ही राजा सिंहासन पर बैठते हैं तो अपने चाचा मुंज को दिए प्राणदंड का प्रतिशोध लेने के लिए दक्षिण पर आक्रमण किया और कल्याणी के चालुक्य वंश के ऊपर इन्होंने यहाँ पर अटैक किया। और वहां पर जो रूल कर रहा था वो कर रहा था विक्रमादित्य पंचम। तो सत्याश्रय के बाद जो गद्दी पर बैठा, सत्याश्रय सिंधुराज का कंटेम्पररी हो गया, ठीक है, सिंधुराज के पिताजी, ठीक है, कंटेम्पररी यहाँ पर कौन हो जाएगा, तैलप द्वितीय हो जाएगा। तो जैसे दोस्त यहाँ पर सत्याश्रय के बाद विक्रमादित्य गद्दी पर बैठा, इन्होंने क्या किया, कल्याणी, ठीक है, किन के ऊपर, चालुक्यों के ऊपर अटैक यहाँ पर कर दिया। गुजरात के ऊपर भी अटैक किया था, गुजरात में भी चालुक्य थे और दक्षिण में भी चालुक्य थे। तो अपनी चाचा का मौत का बदला लेने के लिए इसने तुरंत दोस्त वहां पर अटैक करा। अब महान तो था ही, तो भाई वो तो क्या होगा, जीते गई। तो ओबियसली इसने दक्षिण के चालुक्यों को पूरा का पूरा तरीके से दोस्त इसने यहाँ पर हरा दिया, दक्षिण के चालुक्य। अब क्या होता है, जब किसी एक राज्य की शक्ति बढ़ती है तो दूसरे राज्य को क्या लगता है, बुरा लगता है। ये जैसे ऐसे समझो कि यूक्रेन है, यूक्रेन नाटो का मेंबर बन रहा था तो रशिया को बुरा लगा, क्यों? क्योंकि यूक्रेन नाटो का मेंबर बनेगा तो नाटो की पॉलिसी के हिसाब से जो नाटो के दुश्मन होंगे, ठीक है, नाटो के जो जितने भी नाटो के देश होते हैं ना उनके दुश्मन होंगे, वहां पर वो फोर्सेस लगा सकते हैं अपनी, ठीक है। अमेरिका की फोर्स यूक्रेन में रह सकती है, क्यों, मेंबर है भाई वो तो यहाँ पे। जैसे कि इसराइल की सहायता अभी अमेरिका कर रहा है, तो जो अरब नेशंस हैं जैसे कि लेबनान हो गया, मिस्र हो गया, ठीक है, जॉर्डन हो गया, इनको बुरा लगेगा ना कि हमारी जब इजराइल से लड़ाई चल रही है तो इजराइल की सहायता के लिए अमेरिका क्यों आ रहा है, होगा यहाँ पर ये बुरा। तो ऐसे दोस्त यहाँ पर हुआ कि जब इसने राजा भोज ने दक्षिण के राजाओं को दोस्त यहाँ पर हरा दिया, किसको हरा दिया दोस्त यहाँ पर, दक्षिण के चालुक्यों को, सॉरी, इसने राजा भोज ने जब यहाँ पे दक्षिण के चालुक्यों को हरा दिया तो पड़ोस में जो कलचुरी वंश है इसको तो बुरा लगेगा, लगेगा ही ना। ऊपर जो चौहान वंश है इसको भी बुरा लगेगा कि इसका साम्राज्य बढ़ता हुआ जा रहा है। तो ऐसी कंडीशंस में क्या होता है, दो लोग आपस में मिलकर संयुक्त अटैक भी तो करते हैं ना। तो ऐसे ही दोस्त यहाँ पर राजा भोज के साथ हुआ कि जब इसने दक्षिण में और इसने पश्चिम में गुजरात के चालुक्यों को दोस्त इसने यहाँ पर हराया तो दोस्त फिर यहाँ पर संयुक्त सेना यहाँ पर बनना शुरू हो गई और फिर इसके ऊपर अटैक होना चालू हुआ। तो देखो लिखा गया है कि भोज ने दक्षिण गुजरात के शासक कीर्तिराज से युद्ध किया, पर भोज ने बुंदेलखंड जीतने के को चंदेल राजा विद्याधर ने विफल कर दिया और इसके बाद शकंबरी चौहानों के विरुद्ध भी भोज को सफलता नहीं मिली। तो उस समय के जो दो राजा थे, विद्याधर हो गया और दोस्त यहाँ पर चौहान हो गए, ठीक है, इनके विरुद्ध उसको सफलता नहीं मिली क्योंकि एक संयुक्त गुट में काम यहाँ पे कर रहे थे। और विद्याधर भी छोटा मोटा राजा थोड़ी था यार, विद्याधर के बारे में हम लोग गजनबी के समय पर ऑलरेडी दोस्त यहाँ पर पढ़ते ही हैं। तो इन लोगों के कंटेम्प्रेरी था दोस्त यहाँ पर भोज। तो भोज ने दक्षिण में चालुक्यों को हरा दिया, पश्चिम में हरा दिया, पर किस तरफ, पूर्व तरफ नहीं आ पाया वो चंदेलों के अटैक के कारण, और उत्तर में भी चौहानों को दोस्त यहाँ पर हरा नहीं पाया। पर इतना ही नहीं था, पर इसने दोस्त क्या किया कि बाहर के आक्रमणकारी को ये समझ गया बाहर से अटैक कौन कर रहा है यहाँ पर? गजनबी का अटैक हो रहा है ना, क्योंकि भोज का टाइम पीरियड आप देख लो वही था 1000 के आसपास। तो जब गजनबी का अटैक हुआ तो यहाँ पर आनंदपाल और पाल के बेटे के बाद यहाँ पर पितृ जिनका नाम था त्रिलोचन पाल, इसको इसने क्या किया, अपने यहाँ पर शरण दी, क्योंकि आनंदपाल की मृत्यु हो गई। आनंदपाल के बाद राज्यपाल को मरवा दिया विद्याधर ने, यही हुआ था ना, विद्याधर ने राज्यपाल को मरवा दिया था, मैंने बताया था आपको कहानी में, क्योंकि राज्यपाल भाग गया था। तो उसके बाद जब गद्दी पर बैठा था त्रिलोचन पाल, तो त्रिलोचन पाल को इसने शरण दी, चिंता मत करो तुम विद्याधर से मत डरो, चौहानों से मत डरो, मैं हूं, मैं देखूंगा। तो त्रिलोचन पाल को दोस्त इसने अपने यहाँ पर राज्य में शरण दी। तो ये इस तरह का एक महान राजा था कि जो गजनबी, विद्याधर, चंदेल, चौहान और चालुक्यों तक से यहाँ पे नहीं डरा, और अब पूरे के पूरे मालवा, धार रीजन, भोपाल के ऊपर इसने अपना साम्राज्य दोस्त यहाँ पर कायम किया। तो ये थे राजा भोज। फिर लिखा हुआ है कि कल्याणी के चालुक्य जयसिंह के पुत्र उत्तराधिकारी सोमेश्वर प्रथम ने राजा भोज को परास्त कर नगरी को लूट लिया। यद्यपि भोज ने कुछ समय बाद धार को अपने अधिकार में कर लिया। हालांकि ये हुआ कि फिर यहाँ पर सोमेश्वर प्रथम का जो अटैक यहाँ पर होता है चालुक्य का, जब ये ऊपरी ऊपरी मतलब कि जब चौहानों के साथ और इन लोगों के साथ जब ये इस युद्ध में व्यस्त था ना, तो इसकी इस व्यस्तता का फायदा उठाया चालुक्यों ने जब ये वहां पर मौजूद नहीं था, और फिर क्या किया, धार के ऊपर अटैक करके इसको लूट लिया। जब तक ये यहाँ पर आया तो धार लूट चुकी थी। फिर इसने धार वापस ले ली चालुक्यों से, पर आसपास के जो राजा महाराजा थे ना, उन लोगों ने गुट बनाना चालू कर दिया। चालुक्य तो दक्षिण में रहते थे, उत्तर तक तो आ गए थे। फिर जैसे ही भोज की जब नगरी लुट गई, एक बार लुट गई, तो फिर आजू बाजू के जो वंश थे उन्होंने यहाँ पर पावर में आया, मतलब एक संयुक्त मोर्चा बनाया और संयुक्त मोर्चा बनाकर भोज के ऊपर अटैक कर दिया। तो देखो लिखा क्या है, सोमेश्वर के बाद आक्रमण में उसकी स्थिति दुर्बल हो गई। राजा भोज के द्वारा किए गए युद्धों में अधिक कीर्ति अवश्य मिली थी, किंतु स्थायी लाभ प्राप्त नहीं हुआ। और राजा भोज का, ठीक है, उसके जीवन के अंतिम दिनों में चालुक्य भीम और त्रिपुरी के राजा लक्ष्मण कर्ण ने संयुक्त रूप से, ठीक है, दोनों तरफ से उसके ऊपर आक्रमण कर दिया और उसकी राजधानी को तहस नहस कर दिया। और फिर दोस्त इसके बाद इसी युद्ध में जो चालुक्यों के साथ युद्ध हुआ था, जो कलचुरियों के साथ जो संयुक्त सेना थी, ऊपर चौहान थे, इन सभी ने मिलकर दोस्त यहाँ पर भोज के साथ युद्ध किया। और दोस्त फिर यहाँ पर राजा भोज इससे युद्ध करते हुए यहीं पर शहीद हो गए। तो ये थी दोस्त राजा भोज की एक पूरी की पूरी दोस्त यहाँ पर history, जिन्होंने 23 ग्रंथ लिखे, स्कूल यहाँ पर खोले, ठीक है, महान कवि इनके समय पर रहे, भोजताल का निर्माण, भोपाल का निर्माण, है ना, हमारे यहाँ का जो भोजपुर शिवलिंग है जिसका निर्माण कराया। तो ऐसे एक महान राजा का दोस्त यहाँ पर एक अंत हो जाता है। तो ये थी दोस्त यहाँ पर राजा भोज की कहानी। फिर राजा भोज के बाद उनके बेटे जयसिंह भी गद्दी पर बैठेंगे, ठीक है। तो जयसिंह यहाँ पर कुछ समय शुरुआती दौर में तो अच्छा यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है, बदला भी लेते हैं दोस्त अपने पिताजी की मौत का, पर कुछ टाइम बाद दोस्त यहाँ पर वो भी हार जाते हैं। और फिर दोस्त इस वंश में ऐसा कोई भी महान यहाँ पर रूलर नहीं मिलेगा। तो भोज की मृत्यु के बाद जयसिंह बैठेंगे, ठीक है, जयसिंह के बाद यशोवर्मन, जयवर्मन द्वितीय, विंध्यवर्मन, ये सारे के सारे जो राजा यहाँ पर रहे ये इतने बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे नहीं रहे। फिर देखो लिखा क्या है कि भोज की मृत्यु के बाद जयसिंह प्रथम दक्षिण के चालुक्य युवराज विक्रम षष्ठम की सहायता से मालवा के कलचुरी और चालुक्यों को खदेड़ दिया, परंतु शीघ्र ही इनका भेद यहाँ पर हो गया और गुजरात के चालुक्य कर्ण के साथ मिलकर जयसिंह पर आक्रमण करके उसे युद्ध में मार डाला। ये रहा। तो चालुक्यों से युद्ध में तो हार गए थे, कलचुरी से युद्ध में हार गए थे, ठीक है, यहाँ पर हुआ। तो जयसिंह ने क्या किया, चालुक्यों के साथ पहले संधि कर ली। किसके साथ, यहाँ पर संधि करके मालवा वाला रीजन वापस ले लिया, पर किसी बात से, ठीक है, इनका मतभेद हो गया चालुक्यों के साथ। तो जिस बात से मतभेद हुआ तो भाई बस चालुक्य तो चालुक्य हैं, पिताजी से युद्ध किया चालुक्यों ने, इनके दादाजी के साथ भी युद्ध किया, तो इनको कैसे छोड़ देंगे। तो बस फिर दोस्त यहाँ पर युद्ध होता है और जयसिंह की फिर दोस्त यहाँ पर मृत्यु हो जाती है। फिर जयसिंह के बाद दोस्त यहाँ पर कोई भी एक ऐसा महान सम्राट यहाँ पर नहीं होता है जो इसमें दोस्त यहाँ पर रूल कर सके। तो ये था एक हमारा पूरा परमार। कल हम कलचुरी वंश को खत्म करेंगे पूरा, फिर 2 दिन आपका तोमर वंश में लगेगा और सैटरडे तक ये एंशिएंट history वाला जो टॉपिक था टोटल लगभग 20-21 लेक्चर्स आपके हो गए, ये फिनिश हो जाएगा। फिर इसके बाद दोस्त यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे मेडाइवल history वाला। मेडाइवल का पार्ट बिल्कुल बड़ा नहीं है, 2-3 लेक्चर ही लगेंगे मेडाइवल में, मतलब आप मान के चलो 30 लेक्चर में पूरा जो history वाला पोर्शन है ना एमपी का, एंशिएंट मेडाइवल मॉडर्न, वो खत्म। फिर तो बहुत सरल सरल से टॉपिक है, मेले हो गए है ना, उसके बाद मतलब आसानी से वो रटने वाली चीजें वो तो हम वैसे भी कर ही लेंगे। ये सबसे टफ पार्ट था जिसको मैंने आज आपका कवर कराया। यूनिट 3 की क्लास 3 बजे ही होगी आज दोस्त। यहाँ पर हम खनिज वाला टॉपिक एंड करेंगे, इसकी कंप्लीट पीडीएफ आज आपको मिल जाएगी। और फिर कल से आपका शुरू होने वाला है परिवहन, तो परिवहन जरूर अटेंड करना, करंट के साथ अपडेट करके विथ मैप के थ्रू, और आपसे ही चार्ट बनवाने वाला हूं इस क्लास में, क्योंकि यहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो रेलवेज हो गया, एयरवेज हो गया, ठीक है, ये हमें इसमें यहाँ पर एमपी के पढ़ने जरूर है, ठीक है। रेलवेज हो गया, रोडवेज हो गया और आपका एयरवेज हो गया, ये तीनों के तीनों। यूनिट 9 अगर आप पढ़ना चाहते हो, 24 लेक्चर्स अपलोडेड है मेरी एप्लीकेशन, नीचे लिंक मिल जाएगी, प्लीज जाके देख लेना। कल से हम यहाँ पर शुरू करेंगे कलचुरी वंश, और कलचुरी को कल एक ही क्लास में ही खत्म करने की कोशिश करेंगे, एक ही सेशन लेंगे, दूसरा नहीं लेंगे। ओके, सो चैनल को अगर ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, है ना, बताइए।